इस मॉड्यूल में हम बात करेंगे Triploblastic Acoelomate Pattern की। ट्रिप्लोब्लास्टिक, डिप्लोब्लास्टिक, ये दो टर्म्स हैं जो कि फ्रीक्वेंटली ज़ूलॉजी में यूज़ होती हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स क्या होंगे? जिनके अंदर मीजोडर्मली डिराइव्ड टिश्यूज़ जो हैं, they usually form a solid mass of cells, ectoderm and endoderm, और इस टिश्यूज़ को हम कहेंगे जो इनसे डिराइव किया है एसिलोमेट्स, यानी कि इनके अंदर प्रॉपर सिलोम नहीं है, इनको हम कहेंगे एसिलोमेट एनिमल्स। और एसिलोमेट एनिमल्स के जो डिफरेंट रिप्रेजेंटेटिव फाइला हैं उसमें है प्लेटीहेलमिन्थीस, निमर्टिया यानी ribbon worms, Gastrotricha, free living organisms and fresh water species. अब इनके एसिलोमेट पैटर्न वाले जानदारों के इम्पॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स क्या हैं? बायलैटरल सिमेट्री, इसको हमने एक्सप्लेन आपको काफ़ी डिटेल में कर दिया है। Mesoderm, muscles, another type of organs that are present, nervous system well developed होगा, ब्रेन होगा, स्पाइनल कॉर्ड होगा। लेकिन इन एनिमल्स के अंदर बॉडी कैविटी मौजूद नहीं होगी। अब ये बॉडी कैविटी जब ट्रू बॉडी कैविटी नहीं है तो जो बॉडी कैविटी है that is usually filled with mesodermal mass that is present between the epidermis and digestive tract. अब ये जो जानवर हैं ज़्यादातर किस तरह के होंगे? डोर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड, और कॉमनली इनको हम क्या कहेंगे? फ्लैट वर्म्स। इसमें कुछ सेल्स जो हैं they are present between the ectoderm and endoderm, और जो इनके अंदर दरमियान में लूजली अरेंज सेल्स हैं उसको हम क्या कहेंगे? पैरेन्काइमा। और ये जो सेल्स होंगे they will be called parenchymal cells. अब पैरेन्काइमल सेल्स जो हैं ये स्पेशलाइज्ड नहीं है। स्पेशलाइज्ड नहीं है तो इसका क्या मतलब है कि इनमें से हर एक का अपना अपना स्पेसिफिक फंक्शन नहीं है, बल्कि कोई भी ये फंक्शन परफॉर्म करेंगे तो कलेक्टिवली ही करेंगे। अब जो इसमें ऑर्गन्स हैं एसिलोमेट एनिमल्स में, उनको हम कहते हैं एसिलोमेट ऑर्गन्स। अब ये ऑर्गन्स जो हैं दे आर नॉट प्रोटेक्टेड, और इनके ऊपर जो है कोई भी एनिमल के ऊपर आउटर अगर फोर्स अप्लाई करें तो इन ऑर्गन्स के डैमेज होने का भी खदशा है। इसी तरह से मेजॉरिटी ऑफ जो एनिमल्स हैं, फ्लैट वर्म्स हैं, एसिलोमेट एनिमल्स हैं, ये रहेंगे ज़्यादातर लिक्विड इन्वायरमेंट में, जहाँ पर ये इजीली इनका एनवायरनमेंट के साथ एक्सचेंज या डिफ्यूज़ हो सके, गैसेस का या न्यूट्रिएंट्स का।
ये आप देखें, यहाँ पर एक टिपिकल पैटर्न है Triploblastic Acoelomate. इसके अंदर कोई भी ट्रू सिलोम मौजूद नहीं है। एक्टोडर्म बाहर वाली लेयर, उसके बाद मीजोडर्म और उसके बाद एंडोडर्म और सेंटर के अंदर है gut. This is a typical pattern of triploblastic acoelomate animals.